बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel Dr. Abid Sargani. Viewers, आज हम जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं in animal husbandry and veterinary sciences पर, taxonomy of the common domestic animals. तो देखते हैं कि what are the common domestic animals and how they have been categorized into various categories in groups और in orders, families and their species कौन कौन सी हैं। तो हम वेरियस जो है taxonomic classification पढ़ेंगे। This topic is very much important from the uh, DVM point of view and commonly asked questions in veterinary officers examinations as well. तो मेरी ये सजेशन है कि इस वीडियो को जो है आप कंप्लीट देखें और जो है प्रॉपर नोट करते जाएं कि कौन कौन सी Classification है। इसमें से जो है वाइवाज में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या फिर जो है इंटरव्यूज़ में भी क्वेश्चंस आते हैं कॉमनली, या डेली लाइफ में भी जो है आपको पता होना चाहिए कि what is the taxonomic classification of domestic animals as a being a scientist और बीइंग अ डॉक्टर। तो चलिए हम देखते हैं कि what are the common domestic animals and how they have been classified. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्टिंग में देख ये है कि what is taxonomy. तो Taxonomy फर्स्ट ऑफ ऑल हमें पता होना चाहिए कि Taxonomy है क्या। Taxonomy can be defined as a scientific classification of organisms on the basis of their characteristics and then given a unique characteristic name and arrangement. तो हम Taxonomy में सिंपली ये करते हैं कि डिफरेंट ग्रुप्स एनिमल्स को जो है एक कैटेगराइज करते हैं किसी किसी ग्रुप में, और फिर उसकी जो है उनके सिमिलरिटीज़ और डिसिमिलरिटीज़ के बुनियाद पर उनका जो है पर्टिकुलर यूनिक करेक्टरिस्टिक देखकर उन्हें जो है एक ग्रुप को ही एक नाम देते हैं। तो इसको हम कहते हैं कि Taxonomy. ये एक साइंटिफिकली ऑब्जर्वेशन और जो है एक्सपेरिमेंटेशन के बुनियाद पर जो है की जाती है। इस इसको जो है हम लोकल नेम से नहीं पुकारेंगे। तो ये एक इस ऐसे भी कह सकते हैं कि what is the scientific name of dog, cat और इवन ह्यूमन। तो हम जो है वो जो कैटेगराइज करते हैं साइंटिफिकली तो वो Taxonomy के बुनियाद पर करते हैं कि उनको on the basis of their characteristic होती है, वो सिमिलर करेक्टरिस्टिक होंगी तो एक ग्रुप में आएंगी, अगर डिसिमिलर हैं तो उसको जो है अलग ग्रुप में कैटेगराइज किया जाएगा और फिर उसका जो है नाम एक अलग और अरेंजमेंट और ग्रुप जो है उसका अलग से बनाया जाएगा। तो इसको हम सिंपली Taxonomy कहते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि what is the common domestic animals taxonomy. तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये है कि domestic animals जो है वो बिलोंग करते हैं किंगडम एनिमेलिया से। जैसे कि हमारे पास मुख्तलिफ किंगडम्स हैं, किंगडम एनिमेलिया, किंगडम फंजाई हो गया, किंगडम प्लांटी हो गया, किंगडम प्रोटोक्टिस्टा हो गया, ठीक है, तो वेरियस हमारे पास किंगडम्स होते हैं, तो हमारे जो more conspicuous group of organisms को कैटेगराइज किया गया है वो किंगडम एनिमेलिया में कैटेगराइज किया गया है। तो हम Domestic Animals कौन से किंगडम से बिलोंग करते हैं? किंगडम एनिमेलिया से और फाइलम कार्डेटा से। कार्डेटा का मतलब होता है कि उनका जो वर्टिब्रल, उनके जो कार्डा हो, कार्डा होता है, कार्डेटा होता है, ठीक है, वो कन्वर्ट हो जाता है वर्टिब्रल कॉलम में या फिर जो है रूडिमेंट्री कार्डेटा भी रह जाता है। तो उस फाइलम में बिलोंग करते हैं। वेरियस फाइलम्स होते हैं किंगडम एनिमेलिया के, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेस हो गया, ठीक है, फाइलम पोरीफेरा हो गया, एटसेट्रा। तो हमें जो Domestic Animals हैं वो फाइलम कार्डेटा से बिलोंग करते हैं। और फिर उसके बाद फाइलम के बाद सब कैटेगरी आ जाती है क्लास। तो क्लास कौन सा होता है? क्लास होता है मेमलिया। मेमलिया का मतलब होता है कि वो जो यंग वंस होते हैं उनकी जो है सकलिंग कराते हैं, उनकी जो मदर्स होती हैं उनको जो अडर से जो है मिल्किंग और खीर जो है दूध जो है पिलाती हैं अपने यंग वंस को। तो उस क्लास को जो है हम मेमलिया कहते हैं। सिंपली जो है मेमरी ग्लैंड्स या मिल्किंग जो है उससे लिया गया है मेमलिया। तो क्लास मेमलिया फिर जो है मुख्तलिफ आर्डर्स में जो है डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो आर्डर जो है फर्स्ट है आर्टियोडेक्टाइला, सेकंड वन है Perisodactyla, थर्ड है Carnivora और fourth Proboscidea and fifth one is Lagomorpha. एक और भी है, ठीक है, आर्डर, तो वो आप मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा, ठीक है, उस लेकिन उसको जो है Domestic Animals में कैटेगराइज नहीं किया जाता। So this should be kept in mind. तो आ देखते हैं कि आर्डर जो आर्टियोडेक्टाइला है उसमें कौन कौन सी फिर फैमिलीज आ जाती हैं। आर्टियो आर्टियोडेक्टाइला जो आर्डर है उसमें फोर फैमिलीज आ जाती हैं। एक होता है बोविडी, दूसरा होता है सुइडी और तीसरा होता है कैमलिडी और चौथी जो फैमिली होती है वो होती है Cervidae, जो कि Domestic Animals में नहीं ऑक्यूपाई करती स्पेस, ठीक है। तो देखते हैं कि फैमिली जो फर्स्ट आर्टियोडेक्टाइला की है बोविडी, उसमें कौन कौन से जनरा और कौन कौन सी स्पीशीज़ आ जाती हैं। फिर जो है फैमिली जो बोविडी है वो चार जनरा इसमें आ जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल है ovis, second Capra, fourth Bos, third Bos and fourth Bubalus, ठीक है। ovis जो है वो स्पीशी इसमें जो इंक्लूड होती है वो ovis एरीज होती है, जो कि कॉमनली नोन एज शीप। और केपरा जो है, केपरा हिरकस जो है इसमें स्पेशी आ जाती है, जो कि कॉमनली या लोकली इसको हम गोट कहते हैं। और दूसरा है बोस। बोस जीनस जो है इसमें फिर दो स्पेशीज आती हैं, ठीक है, Bos taurus and Bos indicus. Bos taurus जो होती है वो हम्पलेस जो है कैटल या कऊ को कहा जाता है और या यूरोपियन कैटल्स होती हैं। और जो Bos indicus है उसको हम लोकल या इंडिजेनस या जेबू कैटल कहा जाता है, ठीक है, जो कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाई जाती हैं। इस इसमें जो है Bos indicus जो है हम्प्ड होती हैं, उनका जो है थुआ होता है।
और दूसरी जो है बोविडी की जो जनरा है वो है ब्यूबेलस। ब्यूबेलस का मतलब होता है कि बफेलोज, ठीक है। फिर बफेलोज की दो स्पेशीज़ हैं, एक है ब्यूबेलस ब्यूबेलिस और दूसरा है ब्यूबेलस कैराबेनेसिस। अभी जो ब्यूबेलस ब्यूबेलिस है वो स्पेशी जो है वो कॉमन जो वाटर बफेलोज हैं जो भी, ठीक है, या रिवर बफेलोज उनको कहा जाता है। और जो कैराबेंसिस है उसमें जो है swamp buffalo को कैटेगराइज किया गया या उनका जो है साइंटिफिक नेम है, ठीक है। तो ये आपको याद होनी चाहिए। आइए देखते हैं दूसरी फैमिली कौन सी है। दूसरी फैमिली है सुइडी। सुइडी में जो जनरा आ जाता है वो है सुस, यानी कि सुइडी स्वाइंस को, यानी कि सुअर को जो है वो इंडिकेट करती है। सुअर जो है सुइडी फैमिली से बिलोंग करता है और जीनस क्या है सुअर की, सुस होती है। और फिर जो है इस जनरा से बिलोंग करते हुए तीन स्पेशी आ जाती हैं सुअर की। नंबर फर्स्ट है सुस स्क्रोफा, दूसरी है सुस वाइटलस एंड तीसरी है सुस डोमेस्टिक, ठीक है। अभी जो तीसरी फैमिली है आर्टियोडेक्टाइला से बिलोंग करने वाली वो है कैमलिडी, ठीक है। तो कैमलिडी में जो जीनस है वो है कैमिलस, ठीक है। अभी कैमिलस में जो है दो स्पीशीज़ आ जाती हैं, एक होता है कैमिलस बैक्ट्रियनस और दूसरा होता है कैमिलस ड्रोमिडेरियस, ठीक है। और जो कैमिलस बैक्ट्रियनस होती है वो होती है डबल हम्प्ड होते हैं और ड्रोमिडेरियस जो होती है वो सिंगल हम्प्ड होती हैं कैमल्स, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो है हमारी कॉमन डोमेस्टिक आर्टियोडेक्टाइला आर्डर से बिलोंग करने वाली तीन फैमिलीज़ जो है वो कंप्लीट होती हैं। तो चलिए देखते हैं आग, आगे चलते हैं। अभी ये जो Deer है, ठीक है, जो कि बिलोंग करती है आर्डर जो है आर्टियोडेक्टाइला से, फैमिली Cervidae से और जीनरा जो है इसका है ओडोसीलियस स्पेशी है ओडोसीलियस वर्जीनियनस, ठीक है। तो ये भी आ, मतलब किंगडम एनिमलिया का एनिमल है, लेकिन इसको जो है वाइल्ड ruminant कहा जाता है। इसको हम Domestic Animals में इंक्लूड नहीं करते, ठीक है। डोमेस्टिक का मतलब होता है कि वो जो हम घरों में जानवर पालें और जो हमें जिनसे हमें जो है इकोनॉमिकली बेनिफिट मिले, ठीक है। तो इस इसको जो है वाइल्ड एनिमल कंसीडर किया जाता है Deer को। इसको या ज़ू में भी रखा जाता है या फिर ये वाइल्ड एनिमल जो है वाई जंगल में पाया जाता है, ठीक है। तो इसको हम Domestic Animal में कैटेगराइज नहीं करेंगे, तो ये आपको जहन में होना चाहिए। Thank you. अच्छा, दूसरा जो आर्डर था हमारा वो था Perisodactyla, ठीक है। तो क्लास और फैमिली जो है Perisodactyla की वो है इक्विडी, ठीक है। अब इक्विडी में जनरा आ जाता है इक्वस और उसकी दो स्पेशीज़ हैं, ठीक है। एक है इक्वस केबेलस और दूसरी है इक्वस एसिनस, ठीक है। इक्वस केबेलस जो होता है वो हार्स को कहा जाता है और इक्वस एसिनस जो है donkey या फिर एस को इस इक्वस एसिनस स्पीशीज़ में इंक्लूड किया गया है, ठीक है। ये दोनों बिलोंग करते हैं फैमिली इक्विडी से और आर्डर Perisodactyla.
हमारे पास तीसरा जो आर्डर है वो है Carnivora, ठीक है। अभी Carnivora जो है उसको कहा जाता है जिसके जो मतलब क्लाज हों या फिर जो कार्निवोरस एनिमल्स होते हैं वो मतलब कि फ्लैश ईटिंग मैमल्स होते हैं। तो Carnivora में फिर दो स्पीशीज़ आ जाती हैं वो फैमिलीज़। दो फैमिलीज़ कौन सी हैं? एक है कैनिडी फैमिली, दूसरा है फेलिडी फैमिली। अभी जो कैनिडी फैमिली है वो नेम से इंडिकेट करती है कि ये कैनाइन से रिलेट करती होगी। तो कैनाइंस में जिसकी जीनस है वो है कैनिस, ठीक है, कैनिस, और स्पेशी जो है कैनिस फैमिलियरिस, यानी कि डॉग्स की जो फैमिली फैमिली है, ठीक है, वो कैनिडी है और उसका जनरा क्या है, कैनिस। और दूसरी फैमिली है फेलिडी, ठीक है। फेलिडी जो है फेलाइंस से बिलोंग करती है, फेलाइंस जो है फेलिडी से बिलोंग करते हैं। अभी इसकी जो जन जनरा है वो है जेनस फेलिस, ठीक है। तो फेलिस जन जीनस के जो स्पेशी है वो है फेलिस केटस, मीन्स इसमें जो बिलोंग करती है वो लोकल नेम फेलिस केटस जो है इसको हम लोकली केट कहते हैं, ठीक है। फिर वेरियस टाइप्स ऑफ केट्स आ जाती हैं, ब्रीड्स भी केट्स की मौजूद हैं, लेकिन इसकी स्पेशी जो है वो फेल फेलिस केटस होगी, ठीक है। अभी चौथा जो आर्डर है वो है हमारा Proboscidae, ठीक है। Proboscidae याद रहे कि ये एक आर्डर है, ठीक है। तो इसमें जो फैमिली आ जाती है वो एलिफेनाइडी, ठीक है, फैमिली आ जाती है। अभी एलिफेनाइडी फैमिली के दो जनरा होते हैं, एक होता है एलिफस, दूसरा होता है लोक्सोनडेटा, ठीक है। तो ये जनरा जो है फिर दो स्पीशीज़ में एलिफस से बिलोंग करने वाली स्पीशी कौन सी होती है, एलिफस मैक्सिमस, और दूसरी होती है एलिफस अफ्रीकेना, जिसको हम अफ्रीकन एलिफेंट भी कहते हैं। अभी जो पांचवा आर्डर था वो कौन सा था, लेगोमॉर्फा, ठीक है। क्लास मेमलिया से बिलोंग करने वाला पंच पांचवा आर्डर जो है लेगोमॉर्फा है। लेगोमॉर्फा से बिलोंग करने वाली फैमिली कौन सी है, या फिर ये इसको सब कैटेगराइज किया गया है एक फैमिली में, लेपोराइडी, ठीक है। लेपोराइडी जो है उसकी जो जनरा है वो है ओरिक्टोलेगस। अभी ओरिक्टोलेगस की में जो स्पेशी आती आती है वो है ओरिक्टोलेगस Cuniculus, ठीक है। कॉमनली या लोकली हम जिसे rabbit कहते हैं, तो वो बिलोंग करता है किससे, फैमिली लेपोराइडी से, और जीनस ओरिक्टोलेगस, और स्पेशी कौन सी है rabbit की, ओरिक्टोलेगस Cuniculus, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस इनको जो इनके जो है नाम्स जो है आपको याद रखने हैं, जूलॉजिकल नेम्स या साइंटिफिक नेम्स और लोकल नेम्स, ठीक है।
अभी यहाँ पर जो है एक मैंने प्लस पॉइंट्स रखी है कि जो स्टूडेंट्स हमारे हैं डीवीएम के, ठीक है, तो उनके लिए बहुत ही मुश्किल होता है कि वो आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, या फिर जो है Veterinary ऑफिसर्स के लिए क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि what are the large large animal surgery में कौन कौन से एनिमल आ जाते हैं और Small Animal Surgery में कौन कौन से एनिमल आ जाते हैं। या फिर ये भी पूछा जाता है कि कौन कौन से एनिमल्स जो है लार्ज एनिमल्स हैं और Small Animals कौन से हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के एनिमल्स होते हैं, मसलन उनको हम सोशली जो है कैटेगराइज़ किया गया है, ठीक है। एक Small Animals होते हैं, दूसरे लार्ज एनिमल्स होते हैं और तीसरे वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, पेट एनिमल्स होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या क्या है Large Animal Surgery जो कि हमारे सर्जरी का ऑपरेशन होते हैं, ठीक है, जो हम पढ़ते हैं। तो Large Animal Surgery में जो एनिमल्स आते हैं वो चार फैमिलीज़ आती हैं। एक होती है बोविडी, जिसमें बोविडी फैमिली में फिर दो कैटेगराइज कैटेगराइजेशन है। एक होते हैं Large Ruminants, ठीक है, तो Large Ruminants में जो है कैटल और बफेलोज आ जाती हैं, और Small Ruminants, ठीक है, ये दोनों बिलोंग किससे करती हैं, फैमिली बोविडी से। अभी जो Small Ruminants हैं उसमें जो है शीप और गोट आ जाती हैं, ठीक है। और दूसरी फैमिली जो Large Animal Surgery में हम पढ़ते हैं वो है कैमेलिडी, यानी कि कैमल की फैमिली। और तीसरा जो है कैमल जो है three chambered stomach होता है, उनका जो है ओमेजम इनमें से एबसेंट होता है। अभी तीसरा जो है फैमिली बिलोंग करती है लार्ज एनिमल से, वो है इक्विडी। इक्विडी मतलब इक्वाइंस, यानी कि हार्स और डांकीज़। और जो चौथी फैमिली है वो Cervidae है, ठीक है, यानी कि Deer. तो हम मोस्टली जो Large Animal Surgery है Cervidae जो है हम नहीं पढ़ते, क्योंकि इस पर हमारी अप्रोच नहीं है इतनी, क्योंकि ये वाइल्ड है, तो हम जो है अपर तीनों फैमिलीज़ को स्टडी करते हैं। अभी Small Animal Surgery यानी कि जो ऑपरेशनल मेजर्स हमारे पास कराए जाते हैं, तो Small Animals कौन कौन सी होती हैं, एक फैमिली कैनिडी होती है और दूसरी फेलिडी होती है। कैनिडी में डॉग आ जाता है और फेलिडी में कौन आ जाता है, केट आ जाती है, ठीक है। तो ये आपको माइंड में रखने चाहिए कि Large Ruminants कौन से हैं, Small Ruminants कौन से हैं और Small Animals कौन से हैं, ठीक है। अभी जो सारे लेक्चर की जो है यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट समरी बनाई गई है, ठीक है। तो हमें हमने जो जितने आर्डर्स पढ़े, हमने फाइव आर्डर्स पढ़े, ठीक है। एक आर्टियोडेक्टाइला था, दूसरा Carnivora था, तीसरा जो है Proboscidae था, फोर्थ जो है लेगोमॉर्फा था और फिफ्थ वन Perissodactyla आर्डर था। आर्टियोडेक्टाइला का मतलब होता है इवन टोड हूफ्ड एनिमल्स, जिनके हूफ्स होते हैं, ठीक है, उनको जो दो पार्टीशंस होती हैं उनको हम आर्टियोडेक्टाइला कहते हैं। तो आर्टियोडेक्टाइला में कौन कौन सी फैमिली आ गई थी, एक आ गई थी बोविडी, कैमेलिडी, सुइडी और Cervidae, ठीक है।
अभी जो Carnivora आर्डर था उसमें कौन कौन सी फैमिली थी? कैनिडी और फेलिडी, यानी कि डॉग और कैट। और तीसरी फैमिली कौन सी, आर्डर कौन सा था? Proboscidae, ठीक है। तो Proboscidae में जो फैमिली आ रही थी वो एलिफेनाइडी, यानी कि एलिफेंट जो है बिलोंग कर रहा था फैमिली और आर्डर Proboscidae से। Proboscidae का मतलब है उसके जो स्किन होती है वो थिक होती है और स्केंटी होती है, ठीक है। अभी जो लेगोमॉर्फा आर्डर था उसमें जो है लेपोराइडी फैमिली बिलोंग कर रही है, जो कि जिसके बिलोंग करता है rabbit बिलोंग करता है उसके साथ। अभी फिफ्थ वन जो आर्डर था हमारे पास वो Perissodactyla था, उसके फैमिली कौन सी आ जाती है? इक्विडी, यानी कि हॉर्स और donkey बिलोंग्स टू Perissodactyla, ठीक है। दो this is short summary of this whole lecture. Thank you very much for watching my videos. Hopefully you will enjoy this video and subscribe and like and share also to your friends for future important videos. Thank you very much.